Hello everyone and welcome to my YouTube channel enjoyment with studies. कैसे हो सभी? ठीक हो ना? पूरे enjoyment के साथ वेलकम टू माय क्लास. तो आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेन का फिफ्थ पार्ट, न्यूट्रिशन जो लेसन चल रहा था अपना, उसका फिफ्थ पार्ट पढ़ेंगे। कल हमने ये सब डिस्कस कर लिया था कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म में है फूड एब्जॉर्प्शन किस तरह से होता है या फिर किस तरह से वो जो है उनमें मूवमेंट करते हैं, वो ऑब्जर्प्शन किस तरह का क्या होता है, और हॉस्टेरियन कस्क्यूटा का मतलब हॉस्टेरियन का कस्क्यूटा में किस तरह का सा क्या रोल होता है, ये सब हमने देख लिया था। तो आज हम देखेंगे ह्यूमंस में डाइजेशन। ह्यूमंस में ना एक छोटी साइकिल सी चलती है। सबसे पहले माउथ है, माउथ से अपना फूड जाएगा बक्कल कैविटी में, ये कैविटी जो है बक्कल कैविटी, बक्कल कैविटी से जाएगा फैरिंग्स में, फैरिंग्स से फिर लैरिंग्स में, लैरिंग्स या फिर ट्रैक या कुछ भी बोल दो, ये फूड पाइप जो होती है यहाँ पे जाएगा। फूड पाइप से जाने के बाद ये जो है ईसोफेगस में जाएगा। ईसोफेगस आगे की लैरिंग्स के बाद जो आने वाली पाइप है वो ईसोफेगस होगी, और बाद में जो है अंदर जाने के बाद स्टमक आ जाता है एक तरफ, स्टमक, फिर नीचे आता है स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद लार्ज इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन से एनस में जो फूड है वो निकल जाता है। ये सारी चीज़ जो मैंने एक साइकिल सी जब आपको ये बताई है, इसे हम कहेंगे एलिमेंट्री कैनाल, एलिमेंट्री कैनाल या गट्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। माउथ के बाद में जाएगा बक्कल कैविटी में, बक्कल कैविटी के बाद जाएगा फैरिंग्स, फिर लैरिंग्स, फिर oesophagus, stomach, small intestine, large intestine and anus, ठीक है। ये चीज़ कई बार क्या हम, हम ऐसे देखते हैं कि लार्ज इंटेस्टाइन ऊपर होता है, लार्ज स्मॉल इंटेस्टाइन नीचे होता है, तो इसमें थोड़ी सी बात है क्योंकि लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर ही तो स्मॉल इंटेस्टाइन कवर होती है, तो पहले हम लार्ज इंटेस्टाइन पढ़ेंगे, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद एनस हम पढ़ेंगे, ठीक है। इस तरह से कर लेते हैं अपने। हाँ, तो जब हम फूड अंदर लेते हैं, माउथ में लेने के बाद आपने ये चीज़ नोट हो की होगी कि अपने अंदर जो सलाइवा है, माउथ में सलाइवरी ग्लैंड्स है वो एक्टिव हो जाती है। तो सलाइवरी एमिलेज जो होता है ना, उस तरह का एक एंजाइम प्रेजेंट होता है जो सलाइवा रिलीज करने में हेल्प करता है। सलाइवरी एमिलेज जो है वो रिलीज होने के बाद जो सलाइवा है वो निकल जाता है। मुंह में जो है सलाइवा जब निकल गया तब वो सलाइवा फूड को जो है, हमने फूड जो खाया है ना, वो सलाइवा के अंदर मिक्स हो जाता है। जो सलाइवा है फूड को ब्रेक डाउन में हेल्प करता है, मतलब उसको काट फाड़ने में, अपने दांत तो है ही है, और उस फूड को चिकना बनाने में हेल्प करते हैं। जो चिकना बन के वो जो एक हमने खाया है, समझो एक रोटी का टुकड़ा खाया है, वो सलाइवा मिलके एकदम स्टिकी टाइप पूरी तरह ये हो गया। तो ये जो मुंह में हम सलाइवा मिलने के बाद जो चीज़ होगी ना उसे हम कहेंगे बोलस। खाना सलाइवा मिलके काट फाड़ हो चुकी है खाने की एंड जो मुँह में अभी तक हम चबा रहे हैं ना वो होता है बोलस। और ये पूरी प्रोसेस जो हमने खाना खाया है, कट फाड़ हुआ है, खाना जो है टूटा है फूटा है, अपने टीथ हेल्प करते हैं इसमें, अपना लोअर जॉ जो है ये भी हेल्प करता है एंड सलाइवा मिक्स होता है। ये पूरा जो बोलस बना है ना इसे हम कहेंगे मैस्टिकेशन। ये प्रोसेस होती है मैस्टिकेशन की। फिर जो हमारा मैस्टिकेशन के बाद जो खाना है वो ईसोफेगस में जाता है, फिर जाता है स्टमक में। तो नीचे जो उतर रहा है ना अपना खाना वो एक मूवमेंट से उतरेगा, उस मूवमेंट को हम कहेंगे पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट। पेरिस्टालिक स्टैल्टिक मूवमेंट से होते हुए वो अपना खाना जो है वो अपने स्टमक में चला जाएगा। जानने की बात यह है कि स्टमक में एच सी एल एसिड होता है, मीडियम एसिड होता है वो। एच सी एल एसिड जो है पेप्सिन के बाद, पहले पेप्सिनोजन होता है, मतलब जैसे हम देखते हैं फॉर एग्जांपल ऐसा मान सकते हैं कि फिर जो खाना है ना उसका कोई भी एक नेचर है मान लो, तो हमने नोट किया होगा कि कई बार हम जब आइसक्रीम की शॉप पे जाते हैं तो ये फ्लेवर्स जैसे ऐसे होते हैं। आपने देखा होगा ना कि यहाँ पे चॉकलेट फ्लेवर, यहाँ स्ट्रॉबेरी फ्लेवर और यहाँ पे बटर स्कॉच मान लेते हैं। तो यहाँ पे ऐसे दबाते ही चॉकलेट वाला निकलता है, यहाँ पे दबाते ही स्ट्रॉबेरी का निकलता है। इस तरह किसी चीज़ नोट की होगी ना, उस तरह से मान लेते हैं। यहाँ पे होगी म्यूकस सेल्स, यहाँ पे होगा एच सी एल का कुछ सेल्स प्रेजेंट होती है जिनमें ये रिलीज होता है। यहाँ पे पेप्सिनोजन के लिए होगा, यहाँ पे पेप्सिनोजन रिलीज तो हो जाता है, पेप्सिनोजन रिलीज होने के बाद एच सी एल रिलीज होता है। एच सी एल के रिलीज होते ही ये पेप्सिनोजन जो है ना वो पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, पेप्सिनोजन पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाएगा। पेप्सिन, पहले ये पेप्सिनोजन था, पेप्सिनोजन रिलीज हो रहा था यहाँ से, पेप्सिनोजन के रिलीज होते ही एच सी एल रिलीज हो गया, दोनों एच सी एल के रिलीज होते ही यहाँ पे पेप्सिनोजन जो था ना वो पेप्सिन में बदल जाता है। और ये पेप्सिन क्या करता है, उस खाने के जो नेचर को है ना अपने बराबर लाता है कि स्टमक के अकॉर्डिंग उसका नेचर बदल जाए, उस तरह से लाकर फिर ये आगे की मूवमेंट्स करवाता है, जिससे फिर अपना खाना जो है वो लार्ज इंटेस्टाइन स्मॉल इंटेस्टाइन में होते हुए एनस में निकल जाता है। हमारे लार्ज इंटेस्टाइन के भी तीन पार्ट्स होते हैं और स्मॉल इंटेस्टाइन के भी। तो स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट जो है ना मेनली हमें डिओडिनम और रेक्टम याद रखने होंगे, डिओडिनम और रेक्टम, ठीक है, ये दो नाम। एनस के पहले आने वाला जो पार्ट है वो होगा रेक्टम, ये चीज़ याद रखने की है, और एनस के थ्रू वो बाहर निकल जाता है। ये थी एक छोटी सी साइकिल। एलिमेंट्री कैनाल जो है इसे हम गट्स भी बोल सकते हैं, ऐसी प्रोसेस ह्यूमंस में होती है। माउथ से गया बकल कैविटी में, बकल कैविटी से गया फेरिंग्स में, फेरिंग्स से गया लैरिंग्स में, लैरिंग्स से फिर ईसोफेगस, फिर stomach, large intestine, small intestine, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद रेक्टम, रेक्टम के बाद एनस। ये थी अपनी साइकिल। इस तरीके से होता है जिसमें बीच में बोलस भी आया, मैस्टिकेशन प्रोसेस जो है पूरी बोलस की वो सब देखी। जब खाना जो है ना वो अपने पूरे मतलब पूरी तरह से सारे एंजाइम्स जो है उन्होंने अपना सपोर्ट कर दिया, यहाँ से पूरा डाइजेस्ट हो गया। डाइजेस्ट मतलब जो अच्छी चीज़ें थी, जो काम वाली चीज़ें थी वो ऑलरेडी जा चुकी है। सारे अपने खाना, ज़्यादा सारा खाने का ऑब्जर्प्शन अपने स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। स्मॉल इंटेस्टाइन में एंटर होते ही एंजाइम्स जो है अपना काम शुरू कर देंगे कि मेन इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो खींच ली जाएगी और जो बचा हुआ है, जो कुछ काम का नहीं है, वो एनस के थ्रू बाहर निकल जाएगा। तो इंटेस्टाइन में वो नॉर्मल अपने स्टोमक के अकॉर्डिंग जो नेचर आया है ना फूड का, वो पूरे उस पार्ट को, उस पूरे जो सामान जो आया है ना खाना, या फिर उसके अंदर एंजाइम भी मिक्स्ड है, थोड़ा ऑब्जर्व्ड है, थोड़ा नहीं ऑब्जर्व्ड है, तो उस तरह की सी चीज़ होगी ना, उसे हम बोलेंगे chyme, C H Y M E chyme. ठीक है, आप समझ गए कि काइम क्या चीज़ है, कैसे है। पहले माउथ से ये साइकिल आप देख लेना एक बार फिर से, ठीक है। ये साइकिल जो है वो बहुत इजी है और है ना अब्जॉर्प्शन के बाद जो खाना लेफ्ट ओवर है, जो यूज़फुल नहीं है, वो एनस के थ्रू बाहर आ जाता है। तो ये चीज़ थी जानने वाली, ये digestive system in humans है। तो समझ आई चीज़ें, देखिए, और कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए। मैं हर बार ये बोल देती हूँ कमेंट सेक्शन में पूछिए, आप पूछते तो कुछ भी नहीं हो। क्या मैं ये समझ लूँ कोई अच्छा काम करता है तो उसे सपोर्ट नहीं मिलता? देखिए मैं, मुझे पता है कि बहुत सारे आसान तरीके हैं व्यूज़, लाइक्स ये सब के, पर मैंने सोचा, मैंने ये हार्ड वाली साइड चुन के मैंने सोचा कि मैं आपको थोड़ा नॉलेज जो है मेरे पास वो आपके साथ शेयर करूँ। हार्ड चीज़ है पढ़ाई, कोई इजी चीज़ नहीं है। ये चूज़ करके मैंने सोचा कि मैं आपके लिए भी थोड़ी हेल्प करूँ। तो आप मुझे एक छोटा सा लाइक नहीं दे सकते, सब्सक्राइब नहीं कर सकते चैनल, इतना सा ही तो करना है। मैं रोज़ जो है पढ़ के, मैं खुद भी तो पढ़ती हूँ और आपकी भी हेल्प करने की सोचती हूँ, और आप है कि मुझे इतना सा सपोर्ट नहीं दे सकते। बाकियों को देखो, मेरे को तो ये लगता है कि व्लॉग्स वाला चैनल जो है ना वो पता नहीं कितना ही आगे चला गया होता। मैंने इतनी वीडियोस इस चैनल पे डाली है, तो उस अकॉर्डिंग अगर देखे जाए व्लॉग्स पे डालती तो कितनी ही बढ़ती। मैंने ये सोचा कि study के थ्रू मैं अगर कुछ करूँ तो वो बहुत अच्छा होगा, पर मुझे कोई सपोर्ट नहीं दिखाई दे रहा। शुरू शुरू की वीडियोस में ठीक है आपने देखा देखा, पर आपने कोई ज़्यादा कोई वो दिखाया ही नहीं। अब वाली वीडियोस पे देखो मेरे कोई व्यूज़ ही नहीं आ रहे, मेरा हौसला टूटता है भैया से, मेरा मन नहीं करता कि फिर मैं बनाऊँ। मुझे थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए जिससे मैं फिर मेरा हौसला बने, मैं आपको और वीडियोस दूँ।
प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए मुझे, मुझे थोड़े से आपके प्यार की ज़रूरत है, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। बस उतना होते ही ना फिर मैं बस <laughs> मेरे को ऐसे लगेगा कि मैं सक्सेसफुल हो गई। अगर मेरी इस वीडियो से आप लोगों को कुछ फ़ायदा होता है ना तो वो सक्सेस मेरी है, ठीक है। तो मैं यही सोच के बस आप लोगों के लिए बनाते जा रही हूँ, मेहनत करे जा रही हूँ, पर देखते हैं कितना सपोर्ट करोगे आप। मैं बस आपसे एक लाइक, अपने फ्रेंड्स को सब्सक्राइब और चैनल सब्स अपने फ्रेंड्स को शेयर और चैनल सब्सक्राइब चाहती हूँ आपसे, और कुछ भी नहीं। मैं अगर कोई गलती कर रही हूँ या फिर मैं कुछ नहीं जीत पा रही तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ ना, मैं अपनी सारी कमियाँ दूर करूँगी। पर सपोर्ट तो करो यार, थोड़ा सा सपोर्ट दिखाओ मुझे, मेरा हौसला मत टूटने दो, सपोर्ट करो मुझे। So bye and have a great day. बस मैं वेट करूँगी कि आप किस तरह से मुझे अगले आने वाली वीडियोस पे व्यूज़ दोगे, चैनल कितना क्या सब्सक्राइब करोगे। सच बताऊँ ना तो आधे से ज़्यादा मेरे घर वालों को मिला के मेरे 120 सब्सक्राइबर हुए हैं। देखते हैं कि अच्छे काम को कितने लोग सपोर्ट करते हैं। वीडियो लाइक करो, कमेंट करो, कुछ कमी लगे तो वो बताओ, अच्छी लगे तो वो बताओ, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और चैनल सब्सक्राइब करो। <laughs> बाय।